Hello and welcome to my YouTube channel universal learning hub. तो indian drainage system का एक और पार्ट यहाँ पे लाया हूँ मैं, और इससे पहले जो हमने स्टार्ट किया था himalayan river system, तो इसमें जो है हमने ऑलरेडी इंडस रिवर सिस्टम और गंगा रिवर सिस्टम वो कवर किया है, तो उसके डिटेल्ड वीडियोस मेरे चैनल पे अवेलेबल है। तो आज जो हम जिस रिवर की हम यहाँ पे बात करेंगे वो है Brahmaputra River system. जी हाँ, ये जो है एक as compare to Indus river system और गंगा रिवर सिस्टम, ये जो है उनके कंपेयर में थोड़ा सा छोटा ही लेक्चर है, तो इसको हम यहाँ पे डिटेल में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और आप इस चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो स्टार्ट करने से पहले हम एक ओवर ले लेते हैं इस Brahmaputra River system का। मैप के ज़रिए से जो है हम थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे कि ये कहाँ से फ्लो होता है। तो चलिए पहले हम मैप पे जाते हैं। तो चलिए अब हम मैप पे आए हैं, तो आप देख सकते हैं ये ईस्टर्न साइड है इंडिया का। तो जो ब्रह्मपुत्र का सोर्स है वो है तिब्बत में, यहाँ पे आप कंसिडर कर सकते हैं इसका सोर्स। तो तिब्बत में ब्रह्मपुत्र को कहा जाता है यारलुंग ज़ैंगपो या सैंगपो। तो जब ये तिब्बत फाइनली तिब्बत से होके ये ब्रह्मपुत्र रिवर जब अरुणाचल प्रदेश में फाइनली एंटर होता है, तो अरुणाचल प्रदेश से लेके इसको जब ये बांग्लादेश तक इसको फिर ब्रह्मपुत्र के नाम से जाना जाता है। आपको बता दें ये मोस्टली जो ये ब्रह्मपुत्र रिवर है ये आसाम स्टेट से फ्लो करता है इंडिया में, और जो सारी इसकी ट्रिब्यूटरीज है वो इसको आसाम में ही ज्वाइन करती है। फाइनली जब ये ब्रह्मपुत्र फ्लो होता है तो जैसे ये बांग्लादेश में एंटर होता है तो बांग्लादेश में इसका नाम है जमुना। तो बांग्लादेश में इसको ज्वाइन करता है पद्मा, जो कि आपको पता है गंगा रिवर की एक ब्रांच है। तो जब इसको पद्मा यहाँ पे ज्वाइन करेगी तो उसके आफ्टरवर्ड्स इसको पद्मा के नाम से ही जाना जाता है। फिर जब ये किसी थोड़ी सी दूरी पे इसको एक और यहाँ पे रिवर ज्वाइन करता है मेघना, तो फिर इसके बाद एज अ मेघना रिवर ही ये फ्लो करता है जब तक कि ये सुंदरबंस डेल्टा जो कि बे ऑफ बंगाल है वहाँ पे फाइनली फ्लो नहीं होता बे ऑफ बंगाल में। और ये एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है। और आपको ये भी पता होगा कि दुनिया का सबसे बड़ा रिवर आइलैंड जो है माजुली, तो वो भी आपको इसी जो है इसी रीजन में मिलेगा। तो यह है इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो कि हमने मैप के ज़रिए से जो है समझने की कोशिश की है। यहाँ पे कुछ ट्रिब्यूटरीज भी आप देख सकते हैं, लोहित है, सुबनसिरी है, तीस्ता है, इसके साथ साथ कुछ और ट्रिब्यूटरीज भी है, जैसा कि आपको पता होगा दिबोंग है और दिखौ है, धनश्री है, कैलोंग है, कापिली है, मानस है, संकोश है, केमोंग है। तो ये बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज है ब्रह्मपुत्र रिवर की। तो चलिए अब हम डिटेल्ड वीडियो फिर से जो है वहाँ पे बाकी जो इन्फॉर्मेशन है इसकी वो डिस्कस करेंगे। तो और हम अब थोड़ी सी डिटेल में जाएंगे। ब्रह्मपुत्र का सोर्स कहाँ है, वो है चिमायुंगडुंग ग्लेशियर, या इसको अंगसी ग्लेशियर भी कहा जाता है, जो कि कैलाश रेंज में है तिब्बत में। तो तिब्बत में ब्रह्मपुत्र को क्या कहा जाता है, यारलुंग टैंगसो या सेंगसो, सेंगस्पो। तो ये जो नाम है इसको तिब्बत में पड़े हैं। तो लेंथ क्या है ब्रह्मपुत्र रिवर की, वो है 2900 किलोमीटर्स। और अगर हम फ्लो की बात करें तो तिब्बत से ये होके इंडिया में कहाँ पे एंटर होता है, सादिया टाउन जो कि अरुणाचल प्रदेश है वहाँ पे इंडिया में एंटर होता है। तो फिर उसके बाद ये आसाम के स्टेट में जाता है। जैसा कि मैंने आपको इससे पहले बताया है कि जो ये मोस्टली ये रिवर जो है ये आसाम में ही जो है फ्लो करता है। तो फिर फाइनली ये बांग्लादेश में एंटर होता है, जिसको और उस प्लेस को क्या कहा जाता है जहाँ पे ये बांग्लादेश में एंटर होता है वो है धुबरी, जो कि बांग्लादेश में एक प्लेस है। फाइनली उसके बाद वो पद्मा रिवर से मिलता है और फिर उसके बाद जो लास्ट है इसका माउथ वो है बे ऑफ बंगाल। आपको बता दें तिब्बत में इसका नाम है सेंगपो, जिसका जो मीनिंग है इंग्लिश में वो है द प्यूरिफायर, और बांग्लादेश में इसको कहा जाता है Jamuna, not Yamuna, it's Jamuna. तो बांग्लादेश में इसके नाम है जमुना। और हम बात करेंगे अरुणाचल प्रदेश की, तो अरुणाचल प्रदेश में इसको कहा जाता है Siong, S I O N G, Siong या दिहांग। इन दो नामों से जो है इसको अरुणाचल प्रदेश में जाना जाता है। और आसाम में इसको कहा जाता है ब्रह्मपुत्रा, या और जो नाम है इसके आसाम में एक है दिलोय, दिलोय, उसके साथ है Luit, L U I T Luit, और है ल्यू, और भी कुछ नाम है। तो ये है आसाम में इसके नाम, और बांग्लादेश में इसका नाम है जमुना। आगे और हम बात करेंगे ट्रिब्यूटरीज की। अब सबसे पहले ट्रिब्यूटरी वो है दिबांग रिवर, जो इसकी ट्रिब्यूटरी है। दिबांग रिवर का सोर्स क्या है? किया पास, जो कि इंडिया और चाइना का बॉर्डर है, वहाँ पे एक पास है, वहीं पे इसका ओरिजिन है। और ये कहाँ पे आता है? दिबांग वैली जो अरुणाचल प्रदेश है वहाँ से ये फ्लो करता है। इसकी लेंथ है वो है 195 किलोमीटर्स। और ये लोहित रिवर जो है, जो कि ट्रिब्यूटरी है इसकी, किस ब्रह्मपुत्र की लोहित रिवर, तो उसको ज्वाइन करता है ये आसाम में दिबांग रिवर। चलिए लोहित की ही बात करेंगे। लोहित रिवर जो है इसका सोर्स है जयाचू रेंज, जो कि ईस्टर्न तिब्बत में है, और ये ब्रह्मपुत्र को ज्वाइन करता है अरुणाचल प्रदेश में। हालांकि अरुणाचल प्रदेश से थोड़ा सा अगर आप रियल लोकेशन देखेंगे तो वो अरुणाचल प्रदेश नहीं होगी, आसाम में ये ज्वाइन करता है, क्योंकि सारी ट्रिब्यूटरी जो है वो आसाम में ही ज्वाइन करेगी ब्रह्मपुत्र को। उसके बाद बात करेंगे हम दिहिंग रिवर की। दिहिंग रिवर की बात करेंगे तो दिहिंग रिवर जो है उसका सोर्स है पटकाई हिल्स, जो कि north east Indo Burma border है वहाँ पे। तो इसकी लेंथ है 380 किलोमीटर्स। ये है दिहिंग रिवर की बात। तो और दिहिंग रिवर की बात करें तो वो ब्रह्मपुत्र को कहाँ पे ज्वाइन करता है, जो कि दिहिंग मुख आसाम में एक प्लेस है, वहाँ पे ब्रह्मपुत्र रिवर को ज्वाइन करेगी। एक और ट्रिब्यूटरी की बात करेंगे वो है धनसिरी। धनसिरी रिवर आपको बता दे जो धनसिरी है ये एक लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है। तो इसका सोर्स क्या है, वो है लेसेंग पीक जो कि नागालैंड में है। इसकी लेंथ है three hundred, 352 किलोमीटर्स और ये ब्रह्मपुत्र को ज्वाइन करती है आसाम में अगेन। नेक्स्ट ट्रिब्यूटरी की बात करेंगे है वो है सबनसिरी जो कि एक राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है किसकी, ब्रह्मपुत्र की। तो इसकी अगर हम बात करेंगे तो इसका सोर्स है हिमालयाज में, जो चाइना रीजन है वहाँ पे। इसकी लेंथ है 442 किलोमीटर्स और ये लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है ब्रह्मपुत्र रिवर की। इंपॉर्टेंट पॉइंट, ब्रह्मपुत्र को ये ज्वाइन करेगी लखीमपुर जो कि आसाम में एक प्लेस है। नेक्स्ट बात करेंगे हम केमेंग रिवर की। अगेन केमेंग रिवर जो है वो क्या है, वो है राइट बैंक ट्रिब्यूटरी। इसकी सोर्स की बात करें तो सोर्स है ग्लेशियर लेक जो कि टेवेंग है एक एरिया अरुणाचल प्रदेश में, वहाँ पे इसका सोर्स है। इसकी लेंथ जो है वो है 264 किलोमीटर्स। ये ब्रह्मपुत्र रिवर को ज्वाइन करती है तिजपुर आसाम में, ये एक फैक्ट। नेक्स्ट है मानस रिवर। मानस रिवर का सोर्स कहाँ है, वो है भूटान एरिया। मानस रिवर अगेन आपको बता दें राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है किसकी, ब्रह्मपुत्र रिवर की। तो लेंथ है मानस रिवर की 376 किलोमीटर्स और ये ब्रह्मपुत्र को ज्वाइन करेगी जो गिग हुप्पा, जो जोगिग हुप्पा एक एरिया है आसाम में, वहाँ पे ब्रह्मपुत्र को ये ज्वाइन करता है मानस रिवर। नेक्स्ट बात करेंगे हम सनकोश रिवर की। Sankosh river again right bank tributary है, इसका सोर्स भी भूटान में ही है और ये ब्रह्मपुत्र को ज्वाइन करती है आसाम में। फिर करेंगे हम बात तीस्ता रिवर की, जो कि आपको बता दें तीस्ता रिवर लास्ट रिवर आप कह सकते हैं, लास्ट ट्रिब्यूटरी जो कि ज्वाइन करती है ब्रह्मपुत्र को बांग्लादेश में एंटर होने से पहले। तो तीस्ता रिवर जो है ये अगेन राइट बैंक ट्रिब्यूटरी ही है। तो इसका सोर्स क्या है, वो है पुहुनरी और जीमू ग्लेशियर जो कि चलोमू और गुरु डंगमर लेक्स है, वहाँ पे इसका सोर्स है। तो तीस्ता रिवर की लेंथ क्या है, वो है 309 किलोमीटर्स और ये ब्रह्मपुत्र रिवर को ज्वाइन करती है कहाँ पे, फुलचीरी रंगपुर बांग्लादेश। एक्चुअली ये जो तीस्ता रिवर है ये आसाम में ज्वाइन नहीं करती, लेकिन आसाम से थोड़ी ही डिस्टेंस से जो कि बांग्लादेश का एरिया पड़ता है वहीं पे ज्वाइन करती है किसको, ब्रह्मपुत्र रिवर को। फिर हम बात करेंगे तोसरा रिवर की, एक और ट्रिब्यूटरी है तोसरा रिवर, इसका सोर्स है वो है चुम्बी वैली तिब्बत। लेंथ है इसकी 358 किलोमीटर्स और ये ब्रह्मपुत्र रिवर को ज्वाइन करेगी बांग्लादेश में। तो ये थी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी जो हमने डिस्कस की। कुछ और ट्रिब्यूटरीज जैसे कि है धनसिरी है, दिखाव है और कोलेंग है, कपाली है और बारालू है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट और ट्रिब्यूटरीज है तो इस ब्रह्मपुत्र रिवर की। तो इसके साथ हमने ब्रह्मपुत्र की इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो भी थी वो हमने यहाँ पे कवर की है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो पे कमेंट कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take care.